नमस्कार दोस्तों मेरे पाम रेडिंग चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है आई आज 32 वर्स की महिला के पाम का एनालेसस करेंगे इनके सवालों का जबाब करेंगे तो सरपर्थम इनके सवालों को सुड़ेंगे फिर एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे उसे प कोशन इस प्रकार है वर्तमाद समय में ये सरकारी नौक्री के लिए पριा असरत है आधिकारिक पद के लिए परयासरत है और आगी के जंदगी के विशह में जानना चाहती है कि आगी के जंदगी कैसी रहेगी स्ट्रग्लि electoral के PHP और आगी के जिन्दगी कैसी रहेगी मूल रूप से इस विसे पर इनको जानना है तो आप निशनतर ये आपके साड़े ही कोशन्स पर विचार करेंगे चीजों को बड़ी गहराई के साथ और बड़ी अस्पसता के साथ समझाने का और बताने का भी प्रयास करेंगे तो सबसे पहले चीज मैं आपको दिखाना चाहूँगा इनके पॉजिटिव चीज से सुरवात करना चाहूँगा तो इनके हाथ पर ना सूरी रेखा दो-दो है और आज आज आपको पता चलेगा कि कौन सी लाइन्स जो होती है जो धूमिल लाइन्स होती है जो एवई बन जा है हम सबसे पहले पॉस्टिव चीज पर ऐसी कौन सी पॉस्टिविटी इनके हाथ पर अवस्थ है थी तो यहां पर से इनके हाथ परना एक से ज़्यादा सूरी रेखा है बहुत विक्ति ऐसा कहते हैं कि एक से ज़्यादा सूरी रेखा अगर हतली परो तो अच्छी बिल्कुल दे रही है, उसी के सम्तुल ले अगर एक और सूरी रेखा है तो वो भी आपको अच्छा फल देगी, अगर उसी के सम्तुल ले एक और सूरी रेखा है तो बहुत अच्छा फल देगी, मैंने तो बड़े-बड़े अधिकारी वर्ष अधिकारी गण के हाथ पर भी एक सरदा सूरी रेखा है अपने अपने तेली खोल के देख लिए जो मिला लेजिए डिया पता आपके हाथ पर भी ऐसे ही चीजे हो तो यहाँ पर से एक सूरी रेखा दिखे यह बहुत जबरदस्त, यहा Sukha देख लिया आपने想, दू सूरीचा बड़ी जबरदस्त यहा से एक ट्रपुच के साथ है, सूरीचा यहा से भी एक और बन रही है, तो सूरीचा एक से जादा का अर्थ ही यह होता है, कि जातक को कम महनट में बेनेफिट मिल जाता है, कभी-कभी भागिसाली ये लोग हो जाते हैं, किसी भी नौकरी प्राप्ति के संबंद में, कि ऐसे लोग दिमाग के भी तहीज होते हैं सबसे पहले, और जब भी ऐसा कुछ कहा जाए कि कम महनत में आपको ज़्यादा सफलता मिल रही है, तो सीधा अ हाथ पर एक सदा सूरी रेखा होता है, काफी तगरा IQ लेवल ऐसे लोगों का देखा जाता है, जाना जाता है, तो इस अंदर में ऐसे वेक्ति कम भी प्रियास करते हैं, जिंदगी पर सफल हो जाते हैं, और अगर किसी वेक्ति के हाथ पर सूरी रेखा में दिक्कत का बात है यह समझो, जब यह पूरी लाइन ऐसे करके आ जाएंगे ना सूरी रेका पर, तो वो इदिक्कत वाली बात होती है, लेकिन अगर जैसे इस हाथ पर सूरी रेका एकदम प्लेन रहे, अच्छी रहे, तरभू जनुमा करती रहे, चतरभू जनुमा करती रहे, तो बहुत खुश तो फिर कुछ इमेजनली रेकाओं को बताऊंगा, तो यह सूरी रेका इनके हाथ पर बड़ी अदबुत थी, उसके उप्राहत इनके हाथ पर ना भाग्य रेका भी ठीक थे, भाग्य रेका भी अच्छी इनके हाथ पर बनी हुई है, लेकिन थोड़े fluctuations के साथ, fluctuations का discussion, जब म परिवर्तित होने वाली है, और आपको लिटरली ऐसा फील होगा, कि अब आप जिन्दगी पर ज़्यादा आगे बर पा रही है, और ज़्यादा अच्छे से किसी भी प्रकार के कारे को कर पा रही है, उसके बाद देखो तो जीबन ड्रेका पर प्रगती के योग परस पर आ दिशांदार है, यहां से भी मंगल ड्रेका कुछ इनके हाथ पर दिख रहा है, तो यह पॉस्टिविटी थी, बुद्ध रेका भी है इनके हाथ पर लेकिन बहुत विजबिटी के साथ नहीं है, लेकिन कुछ-कुछ विजबल भी है, एक बुद्ध रेका तो एकदम यहां स चली है जो कि बहुत बढ़िया माना जाएगा बुद्ध पे खई लाइन से इंसाना दिमाग के भी बहुत तीज होते इस बात का ये पर जगरा रही है तो पॉस्टिविटी में मैं अगर दिखाओं तो लाइन्स की एवज में अच्छी पॉस्टिविटी है और सूरी रेखा मूल रुपे इनकार कर जाएगी भागे रेखा भी अच्छी प्रॉग्रस नाइन ठीक है जहाँ पर से जातक को उच्छस्तरिय सफलता को तो दिलाती ही दिलाती है लेकिन अब यहाँ पर से उच्छस्तरिय सफलता में तभी डोल पाऊंगा और तभी बता पाऊंगा जब मुझे और भी चीज़े पॉस्टिव दिखे हाथ पर है नेगेटिव कम दिखे हाथ पर तो और बे चीजों में शुक्र इनका बढ़िया है दोणों मंगरीर का ठीक है इनका चंद्रमा भी बढ़िया है सन मढकरी भी ठीक है बेड़श्पती भी ठीक ठाक है तो ये तो होगा इनकी positivity जो कि लाइन्स के संदर्म में था ग्रहों के संदर्म में था जहां पर से जातक को इसका बढ़िया बेनेफिट मिल पाता इनके व्यक्तिकाज जिन्दगी पर अभी मैं आगे विचार करता हूँ और बे चीजों पर तो ये तो होगी positivity अब विचार करूँगा negativity पर अब बहुत से लोगों के मन में ये प्रशन आ रहा होगा क्या पता इनके ही मन में आ रहा हो अब इतनी ही अच्छी है हमारी अतेली थी तो मैंने कुछ अभी तक एचीव क्यों नहीं कर लिया 32 वर्स किया यूँ हो चुकी है और अभी तक भी जिन्दगी जूलते होई ही नजर आ रही है मतलब कोई विसेश कर सफलता नहीं मिली है तो बहुत अच्छा प्रशन है आपका तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपके हाथ पर अगर positivity रहती तो negativity भी रहती है तो हमें negativity को भी समझना चाहिए ताकि हम उसको ठीक कर पाएं और जिन्दगी पर आगे बढ़ पाएं और आगे बढ़ने के लिए प्रियास कर पाएं सबसे बड़ी बात है कि negativity को भी समझना चाहिए ताकि हम जिन्दगी पर आगे बढ़ पाएं तो negativity क्या कुछ दिक्री थी इनके हाथ पर, सबसे पहले तो काफी independent nature की है, ऐसी महिलाएं जो होती है वो काफी independent nature की होती है, जल्दी सुनना वुनना इनको फसंद नहीं होता किसी का, ये लोग अपने इसाफ से चलते हैं, चाहे वो सही हो अथवा गलत हो, अगर जिंदगी पर खराब समय आएगा, तो वो मेभी आपके लिए harmful हो सकता है, अगर आप अपने इसाफ से चलत रही हैं, तो, अगर अच्छा समय रहेगा, तो फ़र कोई दिक्कत वाली बात नहीं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, चलो जी, ये चीज आपने देख लिया, तो यहाँ पर से करके कोई रेखा दिखे, निकले, तो ये विपरीद परस्तितियों में जिन्दगी को बताता है, एहसास कराता है, इसका मतलब ये हुआ, कि आप जिन्दगी पर बेशक आगे बरने के लिए परियास रहत हैं, लेकिन आपको किसी भी परकार की काम्याबी के लिए, जादा प पहनत करना पर रहा है, फिर भी कहिने के समस्याएं ही जिन्दगी पर दिख रही हैं, तो विपरीद पर सितिक आर्थ है कि जातक के जिन्दगी पर स्ट्रगल्स रहते हैं, स्ट्रगल्स को इंडिकेड करता है, स्ट्रगलिंग लाइफ को बताता है, तो ये भी नेगेटिव है जब भी भाग गे रेखा ऐसे फ्लक्चोइसंस में देखे ना तो stable नौकरी नहीं रहती है stability में थोड़ी कमी आती है अब किसी वेक्ति को आपने देखा होगा या देखते ही होंगे या अपने किसी कलीक को देखा हो या अपने किसी हितेसी को देखा हो या फिर अपने किसी भाई बंदो को देखा हो कि उनकी नौकरी जो ना एक जगा टिकती नहीं है stability नहीं रहती है तो जब जॉब में stability कम हो जॉब में अस्थरता कम हो तो भाग गे रेखा का ऐसा भी रूप देखा जाता है कि या तो जातक संतुष्ण नहीं होते हैं या उनके according उनको salary नहीं मल पाती है तो इस case में क्या होता है ना कि जातक job को छोड़ देते हैं जॉब में fluctuations निरंतर बने रहते हैं तो ये वाली बात भी इनके तली मुझे बता रही थी जापर से ये भी एक समस्या वाली बात है एक परिशानी वाली बात है तो चलो जी ये भी आपने देख लिया जान लिया अभी हम आगे और विचार करते हैं और भी क्यार नेगेटिविटी है थोड़ी से अलकेल की बुद्धर एक आपकी बनावट न ऐसे करके है थोड़ी बहुत स्वास्त की समस्याओं को दर्शाती है मूल रूप से स्टमेक की प्राबलम्स को इंडिकेट करती है जहापर से अगर जातक अपना पूरा केयर नहीं करते हैं तो जातक की जिन्दगी पर निरंतर समस्याओं के योग बने रहेंगे निरंतर समस्याओं जिन्दगी पर आती रहेंगी तो ये वाली भी बात आप केतली ही मुझे बता हो और समझा रही थी अभी हम आगे और चीजों पर विचार कर लेते हैं लिए और क्या बता और समझा रही है तो ये कुछ इनकी negativity थी बागी थोड़ा साथ जुपिटर यहां से भी दवाब में है तो ये भी कही नहीं प्रारंबिक समय में problems को बताता है और हेदर रेखा पर भी कुछ समस्याएं तो है तो काफी ज़ादा भावुकता है या फिर ऐसी रेखाएं जब भी बनी होना तो भावुकता के साथ साथ ना आपके जिन्दगी पर धोकों को भी इंडिकेट करती है कि लाइफ में परशानी और धोके भी मिल सकते हैं ये इस चीज़ का भी परचकर आती है जहां पर से जातक की जिन्दगी पर struggles तो रहते ही रहते हैं साथ साथ कुछ ना कुछ ना कुछ समस्याएं परसपर लाइफ में बनी रहती है ये भी इस चीज़ का पर चकर आ रहे थी कि इंसान को इमोशनल धक्य लगते हैं किसे पर आपने ट्रस्ट किया वह होता है उसका विशेश कर आपको सम्मान नहीं मिल पाता है वो ट्रस्ट विशे लेकिन अगर हिर्दे रेका पर ऐसी बनावट हो जाए इमोशनल नेचर की बाकी मस्तिक सरेका पर कुछ ऐसे तनाव के योग बन जाये जो की एक से ज़्यादा लाइन से दिख जाए मस्तिक सरेका पर तो जातक को इमोशनल धटके जटके लगते हैं तो डिस्टरब शुकर सुलिया धार तो जातक का ट्रस्ट जो इना फलित नहीं होबाता है मतलब अगर व्यूक्ति किसी पर ट्रस्ट करते है तो वह बहुत देर से फलित होता है ये इस चीज का परचकर आ रही है तो ड्रस तो आप बेसक करिए ट्रस्ट करने में कोया पतिया का बुराई नहीं है वैसे love marriage के भी योग हैं, लेकिन marriage आपका जो न थोड़ा late दिख रहा था, एक तो यहाँ पर से था, एक यहाँ पर से था, अगर ये वाली marriage आपकी फलित होती है, तो ये तकरीबन आपके ठाई साड़ के आसपास थी, जो की नहीं हुई, ये फलित होती है, तो तकरीबन आपक हो सकता है, बाद बाकी आपका शुक्र बढ़िया है, तो शादी के बाद की जिंदगी अच्छी रहेगी, चंदरमा भी ठीक है, तो अच्छी रहेगी, थोड़ी बहुत अनबर रहेगी, वैसे ये सब का discussion शादी के समय होता है, कुणली मलान का एक प्रक्रिया होता है, उसक तो पहले प्रसंत है, बाद की आगे के जिंदगी कैसी रहेगी, और जो भी आपकी negativity है इसका remedy आपको मल जाएगा, अप्टेंशन मतलो, इन सभी चीजों के लिए मैं आपको पाई बता दूँगा, जिससे आपकी नौकडी भी जल्दी होने के योग बने, और शातिसाद चाहूंगा और समझाना चाहूंगा, तो ये इनकी life line है, ये क्या बता रही है, कुछ प्रगती के योग इनके जीबन रेका पर बने हुए है, जो कि बच्पन से अच्छे परिवार से होते हैं, परिवारी जिंदगी वैसे कोई खराब नहीं रहती, अच्छे परिवार से आ ये परिचे जरूर करा रही थी, बारवकि यहां से भी दवाब है, तो ये भी कही नहीं कर इंडिकेड कर रही है, जाते के जिंदगी पर तो ली बहुत परिशानी है, अभी मैं आगे देख रहा हूँ, आप कहते लिपर तो ये प्रगती के योग थे, लेकिन कुछ-कुछ बच्पन से तनाव रहता है, 20 वर्स तक, हाला कि इंडिपेंडेंसी बहुत जल्दी आ जाती है, 22 वर्स में कोई नौकरी का योग थे, 21 वर्स में कोई दिक्कत था, 23 वर्स में तरक्की थी, फिर एक आपके 25 में था, और तर थोड़ा वो तनाव आपके रहा है, कंटिन्यू रही ते जिन्दगी को बताते हैं, और आपके 33, 34 तक, लेकिन एक बहुत बड़ी तरक्की, 34 में आपके दिक्रिये मुझे बहुत बड़ी तरक्की, 34 साड़ के आसपास, तो मैं भी आने वाले एक दो साल में आपको तरक्की मिले, फिर एक 35 में भी है, फिर एक आपके 37 में बी है, तो ये समय आपके लिए बहुत जबरदस्त रहेगा, 37 में 60 के आयों तक, बिल्कुल डाउट नहीं है, 37 के बाद एक आपके 38 में भी तरक्की है, फिर एक आपके 40 में भी है, 40 के बाद भी जीवन रहे का चीए, 45 में भी आपके, बड़ीया प्रोग्रस लाइन है, फि की मंगल्ड रेखा है, तो ये मंगल्ड रेखा इंडिकेट जरूर कर रही है, कि ऐसे विक्ति अपने जो भी negativity उसको जरूर पाल पाते हैं, अभी तो विपरित पश्तिती का योग बने हुए थे, तो ये विपरित पश्तिती का योग का अर्थ ये हो गया, कि जातक की जिन् इंतर प्रियास करिए सफलता की योग को बता रही है आपकी हतली, अभी मैं इनके हतली का जरूर दियन करूँगा, चीजों को असपस रूप से क्लियर करूँगा, तो वीडियो काफी ज़दा महतपून है, देखे, सीखे, समझे, तो सबसे पहले देखे, तो यहाँ पर से आगे रेक्टेंगल पाँ, जहाँ पर से जातक जिद्धी किसम के तो होते ही होते हैं, महतवा कांशी भी होते हैं, जिन्दगी पर बहुत कुछ करने की एक्षा और तमना रखने वाले वेक्ति भी होते हैं, थोरा गद्यदार भी अवस्था दिखरा है मुझे, तो comfortable life रहती comfortability को ये बता रही है, जहाँ पर से जातक के जिन्दगी पर comfort रहता है, अच्छे परिवार से आप तालोकात रखती है, no doubt, और गुलाबी एते लिए तो धन को attract करती है, जब भी धन के आवशक्ता हो कही ना कही से जिन्दगी पर धन जरूर आ जाता है, धन को लेके विसे इ जरी बता रही है, और थोड़ा सा अंदर से गबराहट की समस्या को बताता है, confidence कम होना इस चीज़ का परचकराता है, यह वाकरती है, जबी भी सपोर्ट क्या हो शक्ता पड़ेगे, मिल जाएगी, desires के काफी अच्छे है, वेक्ति काफी ज़्यादा में कांची है, और एक ज समझदारी के लूप ठीक है, आपकी समझदार है, बाकर decision making में थोड़ी से दिक्कत के योग को बता रहा था, finger पर खाई राइन साहित, इंसार है, दिल के बड़े अच्छे होते हैं, लेकिन थोड़े गुस्याल परविर्ती के भी होते है, चुकि यह थोड़े इंट्रोवर कर सकती है, चलो जी, यह चीज आपने देख लिया, जाने लिया, अभी हम आगे वचार करते हैं, कि आपकी ग्रहों की स्थिति क्या बता रही है, उसको हम कैसे देख तकते हैं, कैसे justify कर सकते हैं, सब्सक्राइब जुपिटर, जुपिटर पर कुछ एक triangle जैसे आकरती तो है, तो 32 में साड़ तक आपकी जिन्दगी सेट होने या 32 के बाद 34 साड़ तक जिन्दगी सेट होने का असार है, थोड़ी से आपकी emotional तनाव रहते हैं जिन्दगी पर, life में problems को बताती है, या श्प्राप्ति में कमी को बताती है, मतलब जाता किसी के लिए कुछ कर दे, उनका विसे इसकर समान नहीं मिलता इस बात का परचे कराती है, बाद बाकी थोड़े से तनाव रही है आपके बच्पन से या फिर तनाव आपने लिया या फिर हाई, बहुत ज़़दा ठिंग करने के ओवर ठिंग करने की problems रही है आपके साथ, बागी जुपिटर एक समय के मेबी 25 वर्स, 26 वर्स के बाद तो ठीक ठाक बता रहा है, लेकिन जैसे ये माइंड डेकाई conditions थी ना, इसे वज में 30 साल तक थोड़ी से problem रहती है, ट्रस्ट रिसूस के योग बनते हैं, बागी मस्टिक सरेका देखा जाए ठीक ठाके लेकिन थोड़ी बहुत तनाव रहेग थोड़ी से 40 से 43 वर्स के बीच में है, अलाकि इसका remedy करने के बाद अस्थिरता बनागे रखने के बाद जदा समस्या ये नहीं आए गया, लेकिन थोड़ा सा यवा आकिरती जो है प्रॉब्लम्स को तो बताता जरूर है जातक को, तो इसके लिए भी थोड़ा जो remedy में दू और इसके योग कुदी बताता है, थोड़े इमोश्नल धको को भी ये बताता है, बागे आपकी ये सब भी लाइन से तो काफी भावुक है साथ ही साथ, रूटीन को फॉलो करने वाली ये सब लाइन जवरा तो इरिडेशन को बताता है, जल्दी थोड़ा इरिडेट हो जात जातक जल्दी ये इस चीज का परचकर आ रही है बागी आगे की बागी रेका भी बढ़िया है बागी की धनी तो है आप बागी को लेके परशानी नहीं है यहां से दबाबे तो व्यक्ति महनती है रिश्टर शुकर वले है मूट स्विंग के प्राउब्लम्स को बताता है ला इसे वक्ति अपने जिंदगी पर सफल हो पाते हैं सफलता को पराप्ध करते हैं यहां पर से चीज़ें इंडिकेड कर रही है कुछ स्एल्ड़र इंडिकेड कर रहा है टो इसवेक्ति 100% 36 वर्ष के बाद अपनी प्रौपर्पटी को बनाते है और प्रौपर्पटी एक से आपका आरे करती है दोड़ो मंगल अच्छा है energetic तो है energy से आगे जिन्दगी पर बढ़ना चाहते है energetic रहती है ये सब थोड़ी से ये सब lines जो रहे ये थोड़ी useless आई इसका कोई wishes अर्थ नहीं है ये एक मरके line के branch यहाँ पर से है थोड़ी टूड़ी lines है तो थोड़ी बहुत पेट की समझ से अला कि proper care के जाए तो कोई wishes दिक्कत नहीं होगा चंदरमा वैसे बढ़िया है triangle बना है तो घर से दूर की उन्नती यहाँ से भी देखो कुछ lines आपके चंदर पर बने हुए है चंदर से भागे रेखा गई है तो कला साही तो मैं इंटरस्ट को यह बताती है और समझाती है उसके बाद अगर मैं देख रहा हूँ तो यहाँ से भागे रेखा सुरवाती दोर से अलची नहीं थी एक समय के बाद ठीक थी लेकिन fluctuations परस पर बने रहे है 28-29 के बाद की भागे रेखा ठीक थी है 30-32 के बाद भी भागे रेखा अच्छी है 36 के बाद भी मुझे बढ़िया दिख रही है आपकी भागे रेखा यहाँ से देख लो जबर्दस्त है प्रॉपर्टी के योग के साथ है 34 वर्ष के बाद property का सुख आपको मिल सकता है जीवन रेका ठीक है 34 वर्ष के बाद परिवर्तन है आपके लाइफ में और बाकी मंगल रेका भी बढ़िया है और यहाँ से भी देखो यह सब कुछ एक lines है जो भागी रेका के छोटा-छोटा ब्रांच है जो की बहुत संतुलित नहीं थी luxury के सुख के proper line से वो तो आपको मिलेगा luxury जिन्दगी रहती है सुख रेपर lines बड़े अच्छ है तो money management प्रबद है थोड़ा stressful जिन्दगी रहता इस बात का परचे करार ही है यह lines indicate कर रहा है अब आप वाट्सअप देस्क्रिप्शन मिल जागा लेकर आप समपड़ कर सकते हैं धन्यवाद